दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Career Couch with Shubhankar पर। दोस्तों, चाहे मेरा परिवार हो चाहे आपका, एक पल आपके और हमारे ज़िंदगी में ज़रूर आता है जब हम इस आशा से चहक उठते हैं कि बहुत ही जल्द हमारे घर में किलकारियां गूंजने वाली हैं। माता-पिता के लिए पूरे जीवन का सबसे आनंदमय जो पल होता है वो होता है जब पहली बार उनकी आशाएं उनके गोद में आती हैं। आप महसूस कर सकते हैं उस समय जो जोश, जिस प्रकार की खुशी चारों तरफ होती है। लेकिन जहां वो बच्चा पैदा हुआ और कहीं बदकिस्मती से वो विकलांग पैदा होता है, जिसको आजकल हम लोग दिव्यांगजन कहते हैं या उनको हम दिव्यांग कहते हैं, अगर ऐसा पैदा होता है तो वही खुशियां जो हैं अचानक मायूसी में तब्दील हो जाती हैं। पूरा परिवार मायूस होकर अलग दिशा में हो जाता है, लेकिन माता-पिता क्या करें, अपने बच्चे से अलग नहीं हो सकते। उनको पता है कि अब वो एक ऐसे युद्ध की तरफ बढ़ चले हैं जो कि ताउम्र चलेगा। हम कहीं ना कहीं उनका दर्द महसूस तो कर सकते हैं, लेकिन ये सामाजिक हम बहुत जल्दी ना उनसे दूरी बना लेते हैं और फिर उस बच्चे के साथ रह जाते हैं। बस उस माता-पिता की संवेदनाएं बस वही अकेली रह जाती हैं। दोस्तों, जीवन तो जीवन है, जीवन चलता रहेगा और जब तक जीवन रहेगा तब तक आस रहेगी। वो माता-पिता उस आस की एक छोटी सी किरण को लेकर पूरा उम्र चला लेते हैं। वो किसी से शिकायत नहीं कर सकते, वो समाज से भी शिकायत नहीं कर सकते। वो ये नहीं कह सकते कि तुमने तो मेरे बेटे को अपनाया नहीं। लेकिन ये अपने आप में एक बहुत बड़ा युद्ध है उस बच्चे के लिए भी। अगर वो बच्चा मानसिक रूप से अगर दिव्यांग है, बहुत अच्छा शब्द हम लोगों ने दे दिया दिव्यांग, इस आशा के साथ कि शायद समाज में इनको सम्मान मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन क्या एक शब्द के आने से क्या वाकई सम्मान मिलता है? हम Career Couch की बात करते हैं, <laughs> लेकिन जानते हैं करियर के माध्यम में आते हुए भी हम ये बात नहीं समझ पाते कि हमारा बेटा डॉक्टर तो बनना चाहता है, इंजीनियर तो बनना चाहता है, लेकिन क्या दिव्यांगों के मामले में एक एक्सपर्ट बनना चाहेगा? इस लाइन में भी एक्सपर्टिस है क्या हम जानना चाहते हैं? नहीं, हमें अभी भी इस बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता।
वो बिरले हैं साहब, जो कहीं ना कहीं बड़े महंगे जो पद छोड़कर जहां पे वो अच्छे से अच्छे ऑफिसों में बैठ सकते थे, वो सारे रास्ते छोड़कर अपने आप को पूरी तरीके से समर्पित कर देते हैं उन दिव्यांगों के लिए। तो आइए आज हम कुछ ऐसे लोगों से बात करते हैं। इनफैक्ट मैं बहुत ज़्यादा सम्मानित खुद महसूस कर रहा हूं। आज हम स्टूडियो में आमंत्रित कर रहे हैं Shri Akhilendra kumar जी को। Shri Akhilendra kumar डिप्टी कमिश्नर रहे हैं दिव्यांगजन यूपी के साथ और शकुंतला मिश्रा नेशनल रिहैबिलिटेशन यूनिवर्सिटी के साथ वो रजिस्ट्रार रहे हैं। तो आइए बात करते हैं Shri Akhilendra kumar जी से और जानते हैं करियर के बारे में भी, जहां पे हम दिव्यांगजनों को मदद कर सकें, उनको एक दिशा दे सकें और साथ ही में हम जानते हैं उन समस्याओं के विषय में, क्योंकि दिव्यांगजनों को आज भी हम समाज ठीक तरीके से स्वीकार क्यों नहीं कर पा रहे हैं। आइए बात करते हैं Shri Akhilendra kumar जी से। अखिलेंद्र जी, Career Couch के स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आप।
अखिलेंद्र जी, आप डिप्टी कमिश्नर रहे हैं दिव्यांगजन यूपी के साथ, आप रजिस्ट्रार रहे हैं शकुंतला मिश्रा नेशनल रिहैबिलिटेशन यूनिवर्सिटी के साथ। आपका पूरा जो जीवन है वो आपने पूरा विकलांगों के लिए या दिव्यांगों के लिए, आपने उनको सोसाइटी में ढालने के लिए पूरा जीवन व्यतीत कर दिया। तो आपसे अच्छा शायद ही हमें कोई बता पाए कि वो हर्ष क्या होती है, वो खुशी क्या होती है जब आप किसी दिव्यांग को समाज में बढ़ते हुए देखते हैं।
मैं इस खुशी को जस्ट आपके इस स्टूडियो के बगल में, चूँकि Career Couch का मैं धन्यवाद इसलिए देना चाह रहा हूँ कि उन्होंने इस अहम सब्जेक्ट को, विषय को आज लिया है और अब मुझे यहाँ आमंत्रित किया है। और आपके जस्ट बगल में राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है।
जी।
तो हम लोगों ने ये जो आपने खुशी की बात कही है ना, तो हम लोग जो पोलियो से ग्रस्त दिव्यांग बच्चे होते थे, जो अपने पैरों पर चल नहीं सकते, घसीट के चलते थे ज़मीन में, वो उनको हम लोग आइडेंटिफाई करके लाते थे और अपने यहाँ पर पोलियो करेक्टिव सर्जरी कार्यक्रम में उनकी हम सर्जरी कर पैरों की कराते थे।
जी। जी।
और उसके बाद जब वो दो महीने बाद अपने पैरों पे चल के जाते थे तो उनके परिवार की जो खुशी है वो तो अलग है, पर वो स्वयं दिव्यांग के चेहरे पर वो खुशी और हंसी आती थी कि मैं आज चल के जा रहा हूँ, मेरे पैर अब चलने लायक बन चुके हैं।
जी। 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 जी।
तो ये जो खुशी है ये हमने बहुत ही अनुभूति करी और बहुत ही महसूस किया है। इसी प्रकार के जो अलग-अलग डिसेबिलिटीज़ हैं उनकी अलग-अलग नीड है और उस नीड बेस्ड अनुसार अगर हम इंक्लूजन में उनको लेते हैं अपने समाज में, और समाज इंक्लूजन इन सच्चे मामले में ये है कि हम जब सबको एक्सेप्ट करेंगे और अपने एग्जिस्टेंस के अंदर हम उनके लिए कोई बहुत आवश्यक बदलाव नहीं लाते हैं।
जी जी। हम्म।
आपने देखा होगा रैम बन जाते हैं, लिफ्ट्स लग जाती हैं, ऑडिटरी सिग्नल्स लग जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ऐसे तमाम कुछ छोटे मोटे अगर हम बदलाव करते हैं, उनका एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग को हम बेहतर कैसे बनाएं,
ताकि रो, रोज के उनके जो हाँ हाँ उसको बेहतर बना दें और वो किसी के ऊपर आश्रित ना हो वो जी हाँ।
निर्भर ना रहे। बिल्कुल सही कह रहे
अच्छा, एक चीज है अखिलेंद्र जी, आपने एक गवर्नमेंट के एक एक इकाई को पूरा आपने हेड किया, एज अ डिप्टी कमिश्नर आप रहे, तो वाकई क्या लगता है कि क्योंकि हमारा देश एक ऐसा देश है दोस्तों, हम लोग पढ़े लिखे कहलाते हैं, लेकिन हमें ना हर एक छोटी बात के लिए कानून की आवश्यकता पड़ती है। स्वच्छता के लिए एक अभियान चलाया जाता है ये बताने के लिए कि हमको स्वच्छ रहना चाहिए। दुख की बात यह है, हम लोग पढ़े लिखे हैं और हम लोग को बताया जाता है कि शौचालय बना के उसका प्रयोग करें, उसके ऊपर एडवर्टीजमेंट चलना पड़ता है। इसी तरीके से उन्नीस सौ पचानवे में <laughs> एक पर्सन्स विद disabilityact बनाया जाता है। ये एक कोशिश थी कि ताकि समाज पर एक जोर डाला सक, जा सके कि वो बच्चे जो कि दिव्यांग हैं उनको हम एक्सेप्ट कर सके। बाद में ये दिव्यांग शब्द भी हम लाए ताकि हो सके समाज इस बात से एक्सेप्टेंस लाए। लेकिन जैसे कि अभी अखिलेंद्र जी ने कहा, एक्सेप्टेंस आज भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो अखिलेंद्र जी, ये चुनौती आप एक आ, सरकारी इकाई के साथ थे, तो आपको लगता है कि ऐसी सरकारी इकाइयां ये काफ़ी है कि एक समाज को हम फोर्स कर सकें कि भाई ऐसे लोगों को आप एक्सेप्ट करिए, आप दिव्यांगों को भी अपने अपना हिस्सेदार बनाएं?
हैं। बिल्कुल, आपने बिल्कुल एकदम सही प्रश्न किया। मेरे सामने तमाम ऐसे केसेस आते थे उनके राइट्स के बारे में, उनके ग्रीवांसेस के बारे में। सुरभि शुक्ला एक लड़की थी, लखनऊ की, मैं आप बात बता रहा हूँ आपको।
जी।
तो वो लो विज़न की थी और उसकी ब्लाइंडनेस थी, और वो पढ़ने के बाद उसने लखनऊ यूनिवर्सिटी से बीएड का कंपटीशन पास कर लिया।
जी।
अब बीएड का जब कंपटीशन पास कर लिया तो लखनऊ यूनिवर्सिटी ने उसको मना कर दिया कि मैं एडमिशन नहीं दूंगा, कि आपको पढ़ाने के लिए हमारे पास आ, साधन नहीं है, हमारे पास ब्रेल बुक नहीं है, हमारे पास टीचर्स नहीं है।
जी जी। अरे बताइए। और आप ये लखनऊ यूनिवर्सिटी की बात कर रहे हैं?
लखनऊ यूनिवर्सिटी की मैं अब बात कर रहा हूँ, कैपिटल की।
जी
तो मेरे पास जब वो उनके अप्रोच आई, उनके पास मेरे पास आ, उनकी ग्रीवांस जब आई तो उनको कॉल किया मैंने, तो उन्होंने कहा कि भैया मेरा एडमिशन नहीं हो रहा है मेरे बच्चे का।
जी। जी।
क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ये blind है, मना कर रहे हैं। तो मैंने उनको कॉल किया वहाँ के यूनिवर्सिटीज़ की अथॉरिटीज़ को, और कॉल करने के बाद उनको ये बोला कि भाई जब इसने बीएड पास कर लिया, कंपटीशन आपका पास कर लिया, तब तक ये सक्षम है, समर्थ है, सब चीज़ है, और आप पढ़ाने के लिए आप समर्थ नहीं तो दिव्यांग आप हैं, ये नहीं है।
सही बात है, सही बात है। दिव्यांग आप हैं, ये नहीं है।
तो उनको फिर एडमिशन मिला और एडमिशन के मिलने के बाद आज वो लखनऊ में ही सेंट्रल स्कूल में टीचर है।
अखिलेंद्र जी जी वाह। तो अखिलेंद्र जी, अ, ये तो बात हो गई, जैसे कि आपने एक केस बताया कि किस प्रकार से जो है उन्हें वो कष्ट उठाने पड़े जो कि उनका हक था, अधिकार था। भाई शिक्षा को आगे बढ़ाने का अधिकार आप किसी को कैसे रोक सकते हो, और सिर्फ इस बात पर कि आपके पास संसाधन नहीं है। अरे संसाधन बढ़ाइए।
बिल्कुल।
तो अगर सरकारी अगर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ अगर ये चीज होगा तो गैर सरकारी संगठनों को आप कैसे करेंगे?
बिल्कुल सही बात है।
तो अखिलेंद्र जी, मैं जानना चाहूंगा आज के दिन में कितना बदलाव आया है समाज में जहां पे कि उनको वाकई हम लोग पूरी तरीके से स्वीकार रहे हैं, जैसे यही जो आपने जो कठिनाइयां बताई शिक्षा के लाइन में या नौकरी की जगह पे, क्या आपको लगता है कि कुछ बदलाव आए उस तरीके से?
नहीं, बदलाव तो काफ़ी आया है। मैं बहुत ही छोटा उदाहरण देना चाह रहा हूँ कि जब मैंने 2013 में एज रजिस्ट्रार ज्वाइन किया था डॉक्टर शकुंतला मिश्रा यूनिवर्सिटी, जो अपने आप में इंडिया की एक अकेली यूनिवर्सिटी है जो रिहेबिलिटेशन फील्ड के कोर्सेज़ के लिए जानी जाती है, और यहाँ पर 50% सीट्स हर कोर्सेज़ में दिव्यांग बच्चों के लिए रिजर्व्ड हैं।
जी जी। जी। हम्म। अच्छा, ओके।
अगर वो एडमिशन लेंगे तो ठीक है, नहीं लेंगे तो ठीक है, और 50% नॉर्मल बच्चे पढ़ते हैं।
हम्म।
तो वहाँ जब मैंने ज्वाइन किया था तो मात्र साढ़े चार सौ बच्चे जो है दिव्यांग ग्रेजुएशन लेवल करने आते हैं, मतलब बीए से स्टार्ट जिससे होता है, और वहाँ पर डिफरेंट कोर्सेज है, बीए भी है, एमए भी है, बीएड भी है, एमएड भी है, एलएलबी भी है।
हम्म। जी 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 जी।
तो ये सब कोर्सेज में जब वो आते हैं तो मैंने देखा कि यहाँ पर केवल इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी यूपी गवर्नमेंट ने 2008 में इस्टेब्लिश की और मात्र साढ़े चार सौ बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, जो पर्याप्त नहीं है, इतना बड़ा प्रदेश है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसके लिए फिर जब मैंने प्रयास किए और हमने इसको ये संख्या साढ़े चार हज़ार तक बढ़ाई।
अरे बाबा, बहुत तो दस गुना हो गया।
तो आज की डेट में साढ़े चार, हाँ, साढ़े चार पाँच हज़ार जो दिव्यांग बच्चे हैं जो शहरों में आके पढ़ नहीं पाते थे, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में उनको ये पढ़ने का मौका नहीं मिलता था, उन्होंने सबने यहाँ पर आके पढ़ाई चालू करी अपनी।
जी। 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 हम्म।
और आज आपको जाना खुशी होगी कि जब कन्वोकेशन में गोल्ड मेडल भी मिलता है तो उसमें चार छः बच्चे दिव्यांग भी होते हैं।
हम्म हम्म। वाह वाह, क्या बात है। अच्छा अखिलेंद्र जी, ये तो कोशिशों की बात हुई जहाँ पे शिक्षा की बात हम लोग ने की, लेकिन एक बार जब ये शिक्षा प्राप्त कर लेते हैं तो क्या नौकरी मिलने में इनको वही कठिनाइयाँ झेलनी पड़ती हैं जो पहले होती थी, या आज भी हम कह सकते हैं कि अब अब जाके हमारे समांतर उनकी जो कंपटीशन है वो हो सकता है?
देखिए, वही जो बात अभी कि एजुकेशन में अगर हमको दिव्यांग को जोड़ना है तो हमें उनकी नीड के अनुसार एजुकेशन का सिलेबस बनाना पड़ेगा और तरीके बनाने पड़ेंगे।
हम्म। जी। जी।
उन तरीकों को बनाने के लिए different courses rehabilitation council of India ने डिज़ाइन किए हुए हैं, जिसमें डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन है, हेयरिंग इम्पेयरमेंट के लिए अलग है, मेंटल रिटार्डेशन के लिए अलग है, साइन लैंग्वेज के लिए अलग है, विजुअल जो देख नहीं सकते उनके लिए अलग है।
जी। जी जी। जी जी। जी। हम्म।
तो ऐसे डिफरेंट कोर्सेज हैं और उसी में हम फिर हायर में बीएड करते हैं और स्पेशल एमएड करते हैं।
जी।
तो ये जो टीचर्स हमारे पास नहीं है स्पेशल एजुकेशन फील्ड के, स्पेशल एजुकेटर्स अगर नहीं होंगे तो कैसे इन बच्चों को पढ़ाया जाएगा?
हाँ। जी। हम्म। तो अभी कितनी कमी है, मतलब कितने और ऐसे लोगों की जरूरत है?
बहुत काफ़ी काफ़ी गैप है अभी ऐसे बच्चों के लिए।
अच्छा, ओके।
करीब साढ़े चार लाख बच्चे सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत प्राइमरी विद्यालयों में, गांव में जाते हैं, परंतु उनको पढ़ाने के लिए स्पेशल एजुकेटर्स नहीं हैं।
जी जी।
तो ये जो हम लोग ये कोर्सेज जो रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया से चल रहे हैं, इनके माध्यम से नॉर्मल बच्चे, जैसे BTC होता है तो नॉर्मल टीचिंग के लिए होता है, और ये स्पेशल BTC इसको कह सकते हैं हम लोग एक आम भाषा में
जी। जी। हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी, जो स्पेशल एजुकेशन उसमें भी आ, शायद एक्सपर्टिस है, एमआर में है आ, या आ,
एक्सपर्टीज है। हाँ, कि अगर हमें हेयरिंग इम्पेयरमेंट बच्चे को पढ़ाना है तो हमें डीएड हियरिंग इम्पेयरमेंट में करना पड़ेगा।
हाँ।
अगर हमको blind बच्चे को पढ़ाना है तो विजुअल इम्पेयरमेंट में डीएड करना पड़ेगा।
करना, हाँ हाँ।
उसमें पढ़ाई के तरीके अलग हो जाते हैं, उसका टीचिंग लर्निंग मटेरियल जो है वो अलग डेवलप होता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हियरिंग इम्पेयरमेंट बच्चे के लिए हमको टीचिंग लर्निंग मटेरियल दूसरे टाइप से करना होता है, प्लस साइन लैंग्वेज के लिए प्रयोग करना पड़ता है।
और विजुअल इम्पेयरमेंट के लिए अलग। जी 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 बिल्कुल। जी।
और विजुअल इम्पेयरमेंट के जो बच्चे हैं उनके लिए हमको ब्रेल बुक्स देनी पड़ती हैं।
जी।
केवल सिलेबस की ही ब्रेल बुक्स नहीं होंगी, आपको उनको रामायण महाभारत भी ब्रेल में देनी पड़ेगी, उनको प्रेमचंद की कहानी भी अगर पढ़ानी है तो ब्रेल में देनी पड़ेगी, हिस्ट्री ज्योग्राफी भी ब्रेल में ही पढ़ाएंगे आप, तभी वो हमारा एजुकेट करेंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। सही बात है, सही बात है। सही बात है।
और हमारे बराबर जो हमने आपने कोर्सेज किए हैं हमारे संग वो भी कोर्सेज करते हैं।
जी।
और आईएएस तक अब उनका तीन परसेंट चार परसेंट रिजर्वेशन है, आईएएस भी बन के आ रहे हैं।
रिजर्वेशन है। हम्म हम्म।
और आपको बता दूं कि अभी तक जो हमारे यहाँ कर यूपी गवर्नमेंट के डायरेक्टर डिसेबल्ड वेलफेयर थे वो भी आईएएस हैं, डायरेक्ट अजीत कुमार, वो भी टोटली blind.
वाह। चलिए, इस तरीके से जो मैंने बताया कि आशा की जो किरण होती है, ऐसी कुछ आशा की किरणों की जरूरत होती है समाज को एक राह दिखाने के लिए। अखिलेंद्र जी, जब ये स्पेशल एजुकेशन की हम बात करते हैं, आपने अभी बताया कि कितनी कमी है। मजे की बात है कि देखिए, नीट के लिए लोग बैठते हैं, जेई के लिए बैठते हैं और साल दर साल ट्राई करते रहते हैं <laughs> लेकिन ये जो कुछ दायरे पड़े हैं, ये जो कुछ एक अलग ही डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन पड़ा है, इसकी तरफ उनका ध्यान नहीं केंद्रित हो पा रहा। तो कहीं ना कहीं ये नहीं लग रहा है कि इसके पीछे सरकारी उदासीनता एक बहुत बड़ी कारण रही हो?
नहीं, सरकार ने तो देखिए अपनी जगह जो स्टेप्स उठाने थे उठाए।
जी
उन्होंने स्पेशल एजुकेशन के लिए जो स्पेशल BTC या डीएड है इसको एट पार कर दिया नॉर्मल BTC के लिए, और डीएलएड जिसको आप बोलते हैं या BTC बोलते हैं उसके इसको एट पार कर दिया।
जी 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 जी
और इसकी मान्यता TET करने के बाद शिक्षक भर्ती जो आप रोज़ पेपर में पढ़ते होंगे कि उनहत्तर हज़ार भर्ती निकल रही है और सत्तर हज़ार भर्ती हो रही है, उसमें ये लोग भी अप्लाई कर सकते हैं TET पास करने के बाद, CTAT करने के बाद।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए एवेन्यूज़ इनके लिए कम नहीं है।
तो फिर क्यों नहीं कम, मतलब या तो फिर ये हो रहा है कि बच्चे चयन नहीं कर रहे हैं उस कोर्सेज का, तो हम उनको मोटिवेट करके ला नहीं पा रहे हैं।
हाँ, बस ये है कि चूंकि बच बस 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 बच्चों के बीच में अभी इस बात की एक तो जानकारी कमी है कि हमको ये फील्ड भी है, वो नॉर्मल BTC में जाते हैं, स्पेशल BTC की जानकारी नहीं है।
जी सर, थोड़ा फिर आप हमारे दर्शकों को, जो कि बेसिकली स्टूडेंट ज़्यादा हैं, तो इनको बताएं कि आखिर कौन-कौन से कोर्सेस उपलब्ध हैं, उनका ड्यूरेशन क्या है और कहाँ-कहाँ से ये लोग कर सकते हैं।
देखिए, rehabilitationcouncilofindia भारत सरकार की एक बहुत बड़ी बॉडी है, जैसे मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का नाम आपने सुना होगा मेडिकल कोर्सेज के लिए।
जी जी जी
तो जो रिहेबिलिटेशन के कोर्सेज हैं या स्पेशल एजुकेशन के कोर्सेज हैं, उसकी regulatory body rehabilitationcouncilofindia है भारत सरकार, और यही मान्यता देती है ऐसे कोर्सेज के लिए।
जी जी
तो जो टू इयर्स का डिप्लोमा है in special education for hearing impairment है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट डिसेबिलिटीज़ है, या विजुअल इम्पेयरमेंट के लिए है, साइन लैंग्वेज के लिए है, तो ये इन कोर्सेज को करने के बाद आप स्पेशल फील्ड में जाते हैं।
जी
आप स्पेशल फील्ड में नॉर्मल स्कूलों में भी जाके पढ़ाते हैं।
अच्छा।
CBSE, ICSE बोर्ड के भी जो स्कूल हैं उसमें भी आप टीचर बनते हैं, और गवर्नमेंट ऑफ यूपी के या केंद्रीय विद्यालय, जवाहर नवोदय विद्यालय, इनमें सब में आपके जाने के लिए सरकार ने रास्ते खोल रखे हैं।
जी। कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लग रहा कि मिशनरी स्कूल्स और कॉन्वेंट स्कूल्स को भी अब ये फॉलो करना चाहिए? They should be having.
करना पड़ेगा, क्योंकि ये अब मैंडेटरी है, कानून बन गया है। Right to person with disabilities act 2016 में ये जो अभी इसको रिपील किया गया, 95 जो आप बता रहे थे, 95 वाला, 95 वाले को रिपील करके 2016 में एक्ट को परिमार्जित किया और उसमें ये प्रोविजंस डाल दिए कानूनन कि सभी का अधिकार है शिक्षा का।
जी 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 जी
तो शिक्षा का जब अधिकार है तो लॉरेटो कॉन्वेंट हो या लामार्टिनियर कॉलेज हो लखनऊ का, वो डिनाई नहीं कर सकते हैं।
जी जी हम्म
सीएमएस ने दो तीन बार डिनाई किया, पर उनको ये भी, उनको भी जानकारी आई है कि हमको देना पड़ेगा, तो दे रहे हैं।
जी
आज हमसे स्पेशल एजुकेटर डिमांड करते हैं Millennium school, Goenka public school, Delhi public school, कि सब हमको दो स्पेशल एजुकेटर भेज दीजिए हमारे पास, हमारे कॉलेज में, स्कूल में ऐसी आवश्यकता है।
अच्छा, तो अब आपने जैसे बताया कि ये कोर्सेज जो उपलब्ध हैं कहाँ-कहाँ से किया जा सकता है, बच्चे इसको लेके कितना सीरियस हो सकते हैं और इसमें जॉब्स की आ, क्या संभावनाएं हैं।
अखिलेंद्र जी, एक बात मैं जानना चाहूँगा कि बच्चे स्पेशली जो मेंटली रिटार्टेड हैं, उनके लिए ऐसे कौन से स्पेशल कोर्सेस या क्या किया जा सकता है कि उनको भी समाज में कहीं ना कहीं उनको एक जगह मिल सके?
हमें बेसिक तो ये है कि देखिए, जो मेंटल रिटार्डेड बच्चा है या सेरेब्रल पाल्सी वाला बच्चा है या ऑटिस्टिक बच्चा है, एक तो मैं यहाँ एक चीज़ और क्लियर कर दूँ कि 95 में जब एक्ट बना था तो केवल 7 डिसेबिलिटीज़ थी, और जो 2016 का एक्ट आया है तो गवर्नमेंट ने 21 टाइप्स की डिसेबिलिटीज़ नोटिफाइड कर दी हैं।
को रिकॉग्नाइज किया, नोटिफाई किया।
तो आज की डेट में हमारे पास 21 डिसेबिलिटीज़ हैं और उनके प्रभावित लोगों को हमको सबको एजुकेट करना है, और उस एजुकेशन के लिए अलग-अलग जो कोर्सेज बना दिए गए हैं टेलर मेड, उनकी नीड बेस्ड, तो हमें टीचिंग लर्निंग मटेरियल भी डेवलप करना है, उनकी बुक्स को भी डेवलप करना है, और उनका सिलेबस भी उसी डिज़ाइन पे है, करिकुलम भी उसी डिज़ाइन पर तैयार किया गया है।
जी। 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 जी।
तो ये इन कोर्सेज को करने के बाद बच्चों को आगे आने वाले समय में इतना बड़ा स्कोप है इसमें आगे आगे आने वाले समय में कि आप अपना भी कोई रोज़गार कर सकते हैं, आप अपना भी सेंटर डेवलप कर सकते हैं, आप सेशन भी ले सकते हैं।
अच्छा। डाल सकते हैं, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
और एक घंटे का सेशन जो प्रोफेशनल रहता है, इनको हम रिहैब प्रोफेशनल बोलते हैं, रिहेबिलिटेशन प्रोफेशनल, तो वही ले सकते हैं। और नॉर्मल टीचर अधिकृत नहीं है नॉर्मल दिव्यांग बच्चे को पढ़ाने का, क्योंकि हमें उनकी एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग को बेहतर करना है।
ओके, स्पेशल, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है। देखिए दोस्तों, इस प्रकार के एपिसोड को आपके सामने लाने का कारण यही होता है ताकि हम आपको एजुकेट कर सकें कि ये जो कोर्सेज हैं ये आपके आम कोर्सेज से अलग ज़रूर हैं, लेकिन इसमें भी आपके करियर के बहुत से आयाम जुड़े हुए हैं। ऐसा नहीं है कि जब आप नीट करके आप मायूस होने लगते हैं और उसी पर आप लोग अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल उसका एक मूलभूत बना लेते हैं। और मैंने यहाँ पे देखा है कि कोटा जैसे शहर में इतने सारे जो सुसाइड्स हो रही हैं, सब कुछ हो रही हैं, क्यों? क्योंकि अपने, हमने अपने दिमाग को, अपने सोच को बिल्कुल केंद्रित कर दिया कि बस डॉक्टरी। कितने बड़े, आप सोचिए कि अगर आप ऐसा कोई एक लाइन चयन करते हैं, उस बिल्कुल सही बात है।
ये बच्चे फ्रस्ट्रेशन में जा रहे हैं,
और उन दिव्यांगों के लिए आप सोचिए, आप एक डॉक्टर होते हैं, आप एक टीचर होते हैं, आप उनके देखा जाए तो पेरेंट भी हैं, आप उनके हमदर्द हमदम सब हैं। वो बच्चा आपके साथ एक बार जब रैपो बना लेता है तो आप ही उसका जीवन का मतलब एक स्रोत हैं, आप उसको जो जीवन उनको मिल रहा है वो आप उसका स्रोत बन पाते हैं। कितना महत्वपूर्ण आपका जीवन हो सकता है उससे।
पेरेंट्स से ज़्यादा विश्वास करता है एजुकेटर पर।
अब आते हैं बात पेरेंटिंग पर, क्योंकि आप पेरेंट्स पर लाए, नहीं लगता कि आपको कि एक पेरेंट्स को भी कहीं ना कहीं इस पे थोड़ा ज़्यादा एजुकेट करना चाहिए? माता पिता हर सब कुछ करने को तैयार होते हैं, तो आ, ये जो पेरेंट्स हैं, जो दिव्यांगों के जो पेरेंट्स हैं, उनको अगर किसी तरीके से एजुकेट करके उनकी लाइफ को भी हम आसान बना सकते हैं, क्या इसको लेके भी कोई कोर्सेस हैं क्या?
नहीं, अभी जो हम लोग पेरेंट्स के लिए पेरेंट्स काउंसलिंग का प्रोग्राम चलाते हैं और जो पेरेंट्स मीट आम स्कूलों में होती है, तो ये पेरेंट्स को काउंसलिंग करने के लिए जो हम लोग पेरेंट्स मीट रखवाते हैं, उसमें उनको जो एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग है, हमारे स्पेशल एजुकेटर्स उनको भी इनवाइट करते हैं कि आप क्लासरूम में आके संग में बैठ सकते हैं।
जी। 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 जी।
और पेरेंट भी जब बैठता है तो वो बच्चे को दिन भर हम क्या एक्टिविटीज़ करा रहे हैं वो सीख के जाता है, और उससे हम ये बोलते हैं कि आप घर पे भी उसको यही रिपीट कराइए और इसी लैंग्वेज में इससे बात करिए, इसी तरीके से इससे बात करिए, तो आपको भी जो है इसको जल्दी बेहतर बनाने में आसानी पड़ेगी। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी लास्ट ईयर एमबीबीएस डॉक्टर जिनकी बच्ची ऑटिस्टिक है, वो ये स्पेशल कोर्स कर रही हैं, diploma in special education mental retardation वाला, सुबीर हमारे कॉलेज से। और अभी एक डेंटल डॉक्टर है, वो अपने बच्चे के लिए इस कोर्स को कर रहे हैं। बीटेक वाले भी बच्चे हमारे कोर्स में कर रहे हैं, डीएड पढ़ रहे हैं बीटेक छोड़ने के बाद, क्योंकि वहाँ पे भी सेचुरेशन हो गया है, तो तो उनको कहीं ना कहीं जॉब चाहिए।
राइट राइट, सही बात है, सही बात है। तो अखिलेंद्र जी, ये सारी चीज़ें हैं कि हमने एजुकेट कर दिया, बच्चों के लिए सब कुछ कर रहे हैं। मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा आपसे, विजुअल इम्पेयरमेंट के विषय में तो हम समझ सकते हैं, हियरिंग इम्पेयरमेंट के विषय में भी हम समझ सकते हैं कि उनके लिए जो है साइन लैंग्वेजेस हैं, विजुअल इम्पेयरमेंट है उनके लिए ब्रेल है। जो मेंटली रिटार्डेड है उनको कहाँ तक एजुकेट किया जा सकता है, उनको हम उनकी ज़िंदगी कहाँ तक हम आसान बना सकते हैं?
उसमें जो हम उनको पहले तो अपने सराउंडिंग के बारे में जानकारी देते हैं कि ये तुम्हारी सराउंडिंग घर में है तो ये क्या चीज़ है।
जी।
तो अगर हम उससे चीज़ों का पहचान नहीं कराएंगे और उसको अगर हम जिसे कहते हैं ना सेंसरी, तो अगर हम सेंसरी चीज़ों को उसको पहले पहचान कराते हैं और आइडेंटिफाई करने के लिए उसको बोलते हैं कि भाई ये अपनी मोबिलिटी तुम अच्छी करो पहले तो अपने घर में।
जी,
जैसे मैंने उसको कमांड दिया कि बाबा तुम जाके उस कमरे से ये सामान ले आओ, तो वो सामान क्या है और कमरा कहाँ जाना है, तो हमें वो उसको पहले वोकेशनली ये सब बताना पड़ेगा। हमें दस रुपए का नोट अगर उसको बताना है कि दस रुपए का नोट लेके आओ, तो दस रुपए का नोट पहले हम उसको पहचानवाएंगे, है ना।
पहचान जी,
अगर सिक्का हम दस रुपए का सिक्का मांगेंगे तो दस रुपए का सिक्का पहले हमको उसको पहचाना होना पड़ेगा कि नोट में और सिक्के में ये अंतर है।
सही बात है, सही बात है।
पोस्ट ऑफिस काहे के लिए है, बैंक काहे के लिए है। हमारे संग बच्चा बैंक जाता है तो वो पूरा ऑब्जर्व करता है कि यहाँ पे क्यों आए हैं, यहाँ पे क्या हो रहा है। मेंटल रिटार्डेशन के जो बच्चे हैं उनका जो सिक्स्थ सेंस है या उनकी जो समझने की पावर है वो उसमें कमी नहीं होती है, उनको बस ग्रूमिंग की कमी होती है और स्पीच थेरेपी की कमी होती है।
अच्छा, ओके, जी
तो वो अगर हम चीज़ों को कोप अप कर लेते हैं और उनको हम गाइडेंस करते हैं तो वो ऐ-, ऐसी कोई चीज़ नहीं कि वो ना कर पाए।
जी,
पर ये हाँ, ये बात है कि एजुकेशन में उनको फिफ्थ के ऊपर हम बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ा सकते, उनको फिर हम वोकेशनल स्किल्स में डेवलप करते हैं कि हम स्किल में उसको जितना डेवलप करेंगे तो वो कहीं ना कहीं रिहेबिलिटेट हो जाएगा, अपना काम भी कर सकता है, रोज़गार भी कर सकता है और डिपेंडेंस उसकी इंडिपेंडेंस हो जाए।
सही बात है, सही बात है। उसके डिपेंडेंसी अगर हम कम कर दें तो वो भी माता पिता के लिए एक बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि दिव्यांगता की सबसे बड़ी बात है उनके माता पिता के लिए जो चुनौती होती है कि अगर बच्चा एक छोटी सी उंगली भी हिला देता है ना तो खुशी के जो माता पिता के पास उसका कोई लिमिट नहीं होता।
बहुत बड़ी बात।
वो लोग इतने खुश हो जाते हैं, जैसा लगता है बच्चे ने ग्रेजुएशन कर लिया हो। हर एक छोटी सी जो एक ऑब्जर्वेशन होती है, आज बच्चे में ये थोड़ी सी बदलाव आया, और वो खुशी अगर हमारी वजह से आ पाए तो सोचिए कि हम अपनी ज़िंदगी में कितना खुश हो सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ऑब्जर्वेशन है।
तो दोस्तों एक बार सोचिएगा ज़रूर, ये जो करियर है टुवर्ड्स specialeducation, ये आपको सिर्फ पुण्य कमाने का नहीं, एक नया प्रोफेशन ही नहीं, आपको ज़िंदगी को कितना मीनिंगफुल बनाने का एक रास्ता देता है। Akhilendra ji, last but not the least, आप आ, हमारे दर्शकों को या हमारे जो बच्चे जो आ, जो व्यूअर्स हैं, आ, जो आगे अपने करियर, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, आप उनको ये specialeducation के बारे में, दिव्यांगों के शिक्षा के बारे में क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ। मैंने बताया आपको कि एक एमबीबीएस लेडी डॉक्टर हैं गायनी की, वो खुद कर रही हैं diploma in special education for intellectual development disabilities के लिए। क्यों? क्योंकि डॉक्टर का और रिहेबिलिटेशन फील्ड का एक बहुत अच्छा तालमेल है। तो आप अगर रिहेबिलिटेशन फील्ड के कोर्सेज को करते हैं, specialeducation, आप स्पेशल इसलिए बोलते हैं कि आप वो एक स्पेशल टेक्निक को पढ़ते हैं, आप एक्सपर्टीज़ अपने अंदर ला रहे हैं नॉर्मल बच्चे को और, अ, दिव्यांग बच्चों को पढ़ाने का। और इसमें इतने एवेन्यूज़ हैं नौकरी के लिए, जॉब्स के लिए, कि आप अपना भी सेंटर खोल सकते हैं, आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, कहीं, अ, प्राइवेट जॉब भी कर सकते हैं, और गवर्नमेंट के भी बहुत सारे जॉब्स, अ, निकलते रहते हैं टीचिंग के। वो TET करके या CTAT करके आप उसमें जैसे डीएड वाले भरते हैं, डीएलएड वाले, वैसे आप भी उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो नौकरी की कोई कमी नहीं है।
बिल्कुल सही, नौकरियों की कोई कमी नहीं है और एवेन्यूज़ की कोई कमी नहीं है, सिर्फ जो कमी है वो है इंटरेस्ट की। एक बार हमें जो हमारे जो कन्वेंशनल लाइंस हैं, जो हमारा जो ट्रेडिशनल जो प्रोफेशन चल रहा है उससे थोड़ा सा हट के एक बार उन एरियाज़ में देखना जरूरी है जहाँ पे समाज को वाकई बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपकी।
आज पहली बार मैं इतना सम्मानित महसूस कर रहा हूँ किसी ऐसे व्यक्ति को अपने पास बैठा के आ, उनसे मैंने ये जो इंटरव्यू वन टू वन किया, कहीं ना कहीं मुझे लगा कि आज शायद अगर ये बात से अगर चार लोग अगर प्रेरित होके अगर specialeducation की तरफ ध्यान देते तो मैं समझूंगा कि ये एपिसोड आज मेरा बहुत कामयाब हुआ है। दोस्तों, मैं वेट करूंगा और मैं आपसे उम्मीद करता हूं अगर आपको specialeducation से रिलेटेड कोई भी सवालात हों, ऐसे कोई भी आपका आपके डाउट्स हों, तो प्लीज़ आप हमसे संपर्क करना ना भूलें। हम लोग कंटिन्यूस अपना व्हाट्सएप नंबर और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप तक देते जाते हैं। हम अखिलेंद्र जी जैसे जो प्रोफेशनल्स हैं उनसे हम कॉन्टैक्ट साधेंगे और हम कोशिश करेंगे आप तक बिल्कुल डिटेल्ड इंफॉर्मेशन पहुंचा सकें। तो देख दोस्तों, देखना मत भूलिएगा Career Couch with Shubhankar। और अब चलते हैं शिमुल के पास।
Thank you Shubhankar sir. आज मुझे इस कुर्सी पे बैठ के बहुत खुशी हो रही है क्योंकि मेरे साथ जो है मिस शबाना खान जी है, जो कि एक स्पेशल एडुकेटर और साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर है। उन्होंने अपनी पढ़ाई जो है बीएससी में कंप्लीट की थी लखनऊ यूनिवर्सिटी से, एंड उसके साथ साथ जब उन्होंने लखनऊ यूनिवर्सिटी में एनएसएस कैंप में अपना पार्टिसिपेशन किया था, तब उनको एक 18 इयर्स का जो एक बच्चा था, जो कि एक स्पेशल चाइल्ड था, उनके साथ काम करने का मौका मिला था। उनके साथ जब उन्होंने काम किया तब उनको समझ में आया कि इस फील्ड में वो कितनी पैशनेट है और इस फील्ड में वो आगे बढ़ना चाहती है। तो आफ्टर कंप्लीटिंग हर बीएससी वो मुंबई में जो है AYJNISHD, जो कि national institute of speech and hearing, एक मुंबई में ये संस्था है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पे उन्होंने अपनी डिग्री कंप्लीट की। एंड उसके बाद लखनऊ वापस आने के बाद उन्होंने जो है सुवीरा इंस्टीट्यूट, जो कि स्पेशली एबल्ड बच्चों के एक संस्था है, वहाँ पे ये काम करती है। और मैं बता देती हूँ, उसी के साथ साथ वो यूपी डेफ वुमेन वेलफेयर की एक संस-, एक, एक मेंबर है। वो जो है वुमेन एम्पावरमेंट, जो कि deafanddumb जो वेलफेयर एम्पावरमेंट है, उसकी स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम करती है। तो दोस्तों मैं बता देती हूँ, आज शबाना मैम जो है हम लोग को बताएंगी क्लास ट्वेल्थ के बाद आप जो है इस लाइन में कैसे एक करियर परस्यू कर सकते हैं, कैसे आपको एक सिक्योर जॉब मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप पैशनेट है इस लाइन में और अगर आप इसको एज अ करियर चॉइस चुनना चाहते हैं आफ्टर ट्वेल्थ, तो शबाना जी हमें अभी बताएंगी कि कैसे आप कौन-कौन से कोर्सेज करने के बाद एक सिक्योर फ्यूचर पा सकते हैं अपने लिए। तो शबाना मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे टी, अ, Career Couch शो में। तो आप पिछले 12 वर्ष से इस पे ऊपर काम कर रहे हैं, तो हम जानना चाहते हैं कि इसके ऊपर क्या-क्या कोर्सेज हैं जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ के बाद परस्यू कर सकते हैं।
हाँ, अ, हम अगर specialeducation में आते हैं तो बहुत सारे कोर्सेज़ हैं कि हम डिप्लोमा लेवल पे डीएड करते हैं और बीएड करते हैं, एमएड करते हैं, हायर एजुकेशन में भी हम इसमें जा सकते हैं।
Okay okay.
बहुत जैसे कि हमारे डॉक्टर में अब हमारे जो नॉर्मल फिजिशियन होते हैं, फिर एक्सपर्ट होते हैं, ये होते हैं, इसी तरह सेम इसमें भी होता है। हमारा डीएड है, हमारा फॉर एग्जांपल जैसे हम बेसिक टीचर कहते हैं, प्राइमरी टीचर होते हैं, फिर हमारे गवर्नमेंट ये ट्वेल्थ के टीचर्स होते हैं, फिर बीए के टीचर्स होते हैं ग्रेजुएशन लेवल पे, तो हर लेवल के
okay. okay okay so normal नॉर्मल एंट्रेंस टेस्ट है एंड एंट्रेंस टेस्ट के बाद कोर्सेज है, राइट?
या ओ टेस्ट या सेम काइंड ऑफ होता है। ये ऑफर आफ्टर ट्वेल्व हम ये सारे कोर्सेज कर सकते हैं।
ओके एंड ये कोर्सेज करने के बाद जो है कहाँ कहाँ ये अपना फ्यूचर देख सकते हैं, जॉब्स किस किस एरिया में इसको मिल सकता है?
हाँ, एक तो अगर हम क्योंकि ये टीचिंग फील्ड हमारा एजुकेशन है, तो as a teacher as a teacher वो हमारा स्पेशल वो सामान्य विद्यालय में भी जा सकते हैं।
या
एक तो वो स्पेशल फील्ड में भी काम कर सकते हैं, स्पेशल जॉब भी उनको गवर्नमेंट के तरह से।
okay and आई थिंक जैसे कि आप भी uh, दूरदर्शन चैनल के साथ भी काम कर चुकी हैं, तो आप मीडिया चैनल्स के साथ भी आप अपना करियर देख सकते हैं।
या आप साइन लैंग्वेज मीडिया में जा सकते हैं, आप टीचिंग में जा सकते हैं, आप डॉक्टर फील्ड में भी जा सकते हैं एज ए ट्रांसलेटर, क्योंकि हर जगह जहाँ पे भी हमारे डेफ बच्चे होते हैं, आप हम आ, आप
जैसे कि uh, आजकल Domino's, Pizza Hut and I think retail industry में भी हम लोगों ने देखा है।
या एग्जैक्टली या या एग्जैक्टली और आप मूवीज़, थिएटर ये सब में भी आप अपना लक कर सकते हैं कि डांस का फील्ड एवरीवेयर, आप जहाँ पे भी इस फील्ड को अगर चुनते हैं तो आप जा सकते हैं डेफ के साथ।
हाँ जी बिल्कुल, very nice, okay, very nice. Thank you Shabana ji हमारे शो में आने के लिए। और बच्चों मैं बता देती हूँ कि करियर की कोई एंड नहीं है, कोई सीमा नहीं है। तो Career Couch का जो हमारा जो टीम का जो प्रयास है वो हमेशा आपको एक न्यू करियर चॉइस के बारे में एवरी वीक हम लोग आपको बताते रहते हैं। तो मायूस मत होइए कि आप लोगों का खाली नीट और जेई और क्लैट नहीं, ढेर सारे ऐसे फील्ड्स हैं, बस थोड़ा सा पैशनेट होने की ज़रूरत है। बाकी Career Couch with Shubhankar आपके साथ है, तो देखते रहिए कुछ न्यू इंटरेस्टिंग एपिसोड्स के साथ हर हफ्ते रात के 9 बजे prime tv पर career couch with Shubhankar. Till then take care, bye bye.